Hello my dear students, Hello kids, I hope you are fine, तो बच्चो इस वीडिया में हम पढ़ेंगे smallest and greatest number बनाना, अगर उसमें 0 भी आ रहा हो तो, लेकन इससे पहले कि जो वीडियो थी, उसमें हमने वर्क्षिट वो वाली की थी, जिसमें 0 नहीं था, आपको मैं दिखा दिता हूँ, देखो यहां पे 0 नहीं है, लेकन अगर मानलोट में 0 भी आ जाए, तो फिर कैसे करेंगे, इनका तरीका थोड़ा अलग होता है, ठीक है, तो यही चीज हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं, ओके, तो देखे, यहां लिख रहा है, M.A.K.E. Make greatest and smallest number using with 0 digits, ठीक है, मतलब 0 अगर बाला भी अगर आ जाए, तो आपको greatest and smallest number कैसे बनाना है, तो पहला question है, make greatest number using digits, ओके, greatest number बनाना है, आपको digits का use करके, तो कैसे बनाएंगे, देखो, 1,0,5,4, अब इसको हमें करना है, greatest number बनाना है, इनसे, तो देखो, greatest number में बच्चों क्या होता है, सबसे पहले सबसे बड़ा आता है, तो इन में सबसे बड़ा कौन है, 5, ओके, उसके बाद क्या है, 4, उसके बाद क्या है, 1, और उसके बाद क्या है, 0, ठीके, पहले सबसे बड़ा, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, ठीके, इस तरह से आप करेंगे, ओकी, कैसे करते हैं, ऐसे, पहले सबसे बड़ा, फिर उ ऐसे इसमें देखो सबसे बड़ा 9 अच्छा कॉमा नहीं लगाने इस बीच में द्यान लखना ये बन गया 5,410 क्या बन गया 5,410 कॉमा नहीं लगाने इस बीच में है न आप देखो इसको करते हैं तो सबसे बड़ा 9 फिर उससे छोटा 9 से छोटा कौन है 7 ठीक है फिर उससे छोटा 6 फिर उससे छोटा 0 तो बन गया 9,760 ओकी इस तरह से आपको कर नहीं है यह देखो इसको करते हैं तो यहां दे रखा है 2,0,6,3 अब यहां पे सबसे बड़ा कौन 6 उससे छोटा 3 उससे छोटा 2 फिर लास्ट में 0 ठीक है? ऐसी यह वाला है यह आप खुछ से करेंगे ठीक है? तो देखिए आप करते ही हम Make smallest number using digits बच्चो आपको देखो greatest number बनाने में तो कोई दिक्कत नहीं आई आई आपको क्यों जैसे पहले था ऐसे किया है हम ठीक है? पहले बारे बर्ट श्रीट में जैसे हम करते थे ऐसे इसमें किया है लेकिन जब हम smallest number बनाते हैं क्या बनाते हैं? smallest number बनाते हैं तो यहाँ को थोड़ा सा दियान रखना है ठीक है? जैसे देखो करते हैं यहां पर है make smallest number using digits तो यहां पर बच्चों देखो 5,0,7,1 यह दे रखा है फरस्ट वाले में ठीक है अब smallest बनाते हैं तो सबसे पहले क्या लिखते हैं smallest में सबसे small वाला लिखते हैं smallest लिखते हैं ठीक है तो इसमें सबसे छोटा कौन आप कहोंगे सर सबसे छोटा तो zero है तो सबसे छोटा zero है तो इसका मतलब यह हुआ कि zero को सबसे पहले रख दें आप सही सोच रहे हो न नहीं बच्चों यह गलत तरीका है ऐसे नहीं कर दें इसी बात का आपको ध्यान रखना है ठीक है जीरो बेसक सबसे छोटा है लेकिन इसको कभी भी हम सबसे पहले नहीं रखेंगे अब आप सोच रहेंगे सर सबसे पहले नहीं रखेंगे तो कहां रखेंगे तो बच्चों इसको सबसे पहले ना रख करके इसको दूसरी नमबर पर रखेंगे पहले वाले नमबर पर नहीं रखेंगे इसको दूसरी नमबर पर रखेंगे जैसे यहां सबसे छोटा 0 उसके बाद 1 आ रहा है ठीके? तो पहले हम 1 को लिखेंगे और दूसरे नमबर पर 0 को लिखेंगे ठीके? वैसे तो 0 आना चाहिए था पहले फिर 1 आता क्योंकि 0 छोटा होता है 1 बड़ा होता है पहले 0 इदर आता लेकिन ऐसा नहीं करना है चीके आपको 0 को हमेशा दूसरे नमबर पर रखना है चीके और यही trick है यही बात है जिस पर आपको ध्यान देना है चीके बच्चे यहीं पर mistake करते हैं तो सबसे पहले 1 फिर 0 आएगा ठीके उसके बाद देखो क्या है 5 ठीके और फिर क्या आ रहा है 7 तो बन गया 1057 ओके कॉमा यहाँ पे भी आपको नहीं लगाना है इन में ठीके अब यह देखो 2 109 ठीके तो इसमें सबसे छोटा कौन 0 उसके बाद 1 तो पहले 1 लिखेंगे उसके बाद 0 लिखेंगे और फिर 2 और फिर 9 ठीके ऐसे करके लिखेंगे इसमें देखो सबसे छोटा कौन 0 उसके बड़ा कौन 1 तो 1 पहले लिखेंगे और 0 बाद में लिखेंगे उसके बाद फिर 2 और फिर 2 से बड़ा 3 ठीके ऐसे इस वाले कुशन को करेंगे तो कैसे करेंगे सबसे पहले 0 सबसे छोटा है उसके बाद 7 लेकिन 7 को आगे रखेंगे और 0 को बाद में रखेंगे अब रखेंगे 8 को फिर रखेंगे 9 तो बन गया 7089 तो ये नमबर बन गया तो बच्चों आपको समझ में आ गया कि 0 बाला गर आ जाए तो किस तरह से हम smallest नमबर बनाते हैं ठीक है ये वाले questions आपको अपने फिर अंटो लुक में करने होंगी ठीक है एक बार फिर से मैं आपको दिखा देता हूँ ये देखिए अपारा हम सही note कर सकते हैं इनको ठीक है वीडियो में तब तक के लिए बाई और टेक केर और थैंक्स पर वाचिंग